पूरा प्रोसेस में बताऊंगा बस इस वीडियो को पूरा जरूर देखना तो सबसे वहले तु वीएन प्रोजेक्ट डाउनलोड करना पड़ेगा इसके बाद एडिटिंग करना है तो सबसे पहले वीएन प्रोजेक्ट डाउनलोड करने के लिए गूगल क्रॉम ओपेन करने के बाद यहां पर सर्च बॉक्स होता है तो इस सर्च बॉक्स पर ऐसे क्लिक करना इसके बाद यहां पर सर्च कर देना है दा आर्टी वर्ल्ड यहाँ पर सुर नहीं हो रहा होगा तो यहां पर उपर में देख सकते हो एक सर्च का आइकॉन है तो यहाँ पर दिख रहा होगा तो इस सर्च का आइकẫn को क्लिक करना है उसके बाद यहां पर Holy Reelsуль विडियो बस सर्च कर देना है या तो फिर सिर्फ और सिर्प Holy Reels सर्च करोगे यहां पर सबसे उपर में आ जाएगा यही वाला पेज तो सर्च कर देना कुछ इस टाइप से इसके बाद यहाँ पर सबसे ऊपर में आ गया होगा यही वाला पेज तो इस पेज में जो है क्लिक कर देना है तो यहाँ पर इसे जो है मैं क्लिक कर देता हूँ तो कुछी इस टाइप से क्लिक कर देना है तो क्लिक करने के बाद यह जो है ओपन हो जाएगा इसी page में जो है VN project डाउनलोड करने को मिलेगा तो इस page में जो है नीचे जाना ऐसे तो यहां पर कुछ इस type से scroll करना ज्यादा नीचे मत जाना हलका सा उपर कर लेना ज्यादा नीचे चलेगा यह होगे तो यहाँ पर project download now का एक बटन दिखाई दे रहा होगा blue color का बटन होता है लिखा होता है project download now उसे जो है click कर देना है इसके बाद यहाँ पर कोई से भी browser select कर लेना तो मैं यहाँ पर यह वाले browser को select कर लेता हूँ इसके बाद यहाँ पर जो है automatic google drive का page open हो जाता है तो इसी page में यहाँ पर देख रहा होगा यह जो है vn project है तो इसी project को जो है download करना है तो इसे जो है click कर देना ऐसे इसके बाद यहाँ पर उपर में download का icon दिखाई दे रहा होगा तो इस icon को जो है click कर देना तो click करने के बाद यह download हो जाएगा कुछ इस type से तो यहाँ पर यह download हो गया देख सकते हो यह 17-18 MB का होता है तो इसे जो है download कर लेना अब यहाँ पर download करने के बाद यहाँ पर home में चले जाना home में VN application जो है open कर लेना VN application open कर लेना कुछ इस type से तो VN application open होने देना तो मैं जो है open होने देता हूँ open होने देने के बाद यहाँ पर इसे home में फिर से कर देना है तो home में फिर से चले जाएंगे इसके बाद यहाँ पर फाइल मेनेजर में चले जाना है तो सभी के मुबाइल में फाइल मेनेजर होता है तो फाइल मेनेजर में चले जाना तो यहाँ पर फाइल मेनेजर ओपेन कर लेता हूँ मैं फाइल मेनेजर में जाने के बाद यहाँ पर जोन सा फाइल में जो है download किये थे VN project को उसी file में जो है चले जाना है तो उसी file में चले जाना so guys यहाँ पर जो है मेरे को मिली गया है यह जो है download किये थे हम तो इस VN project को ऐसे select कर लेना है या तो फिर direct open कर लेना तो open करोगे तो option नहीं आता है VN का तो इसलिए मैं ऐसे select कर लेता हूँ इसके बाद यहाँ पर share का icon को click कर देता हूँ या तो फिर share लिखा होता है तो share को click करना इसके बाद यहाँ पर import to vn का option आ जाता है तो इस import to vn के option को click कर देना है तो click कर दूँगा तो यहाँ पर open हो जाएगा तो यहाँ पर देख सकते हो open हो गया है अब यहाँ पर open project का option आ रहा होगा नीचे में देख सकते हो तो इस open project के option को ज्थ है Stand वगेरा सभी ओ्रलेज वगेरा सभी music वगेरा पहले से set है तो इसमें कुछ नहीं करना है और सिर्फिसर पॉर्टो जो है replace कर दिय suka देना है तो अपना फोटो को replace करने से पहले एक बार प्ले करके देखना चाहते हो तो प्ले करके देख सकते हो तो अपना फोटो को रिप्लेस करने के लिए यहां पर इसे जो हलका से जूम कर लेना अगर जूम नहीं करोगे तो इधर उधर हो सकता है इसलिए बहतर होगा कि कुछ इस टाइप से जैसे मैं कर करते हैं इसके बाद यहां पर रिप्लेस का ओप्शन दिखाई दे रहा होगा लिखा भी होता है रिप्लेस उसे जो है क्लिक कर देना क्लिक करने के बाद यहां पर वीडियो का सेक्षन कुलता है तो side में फोटो का section है तो photo के section में चले जाना इसके बाद यहां पर अपने photo को select कर लेना तो मैं यहां पर से बाद यहां पर इस के भी ऐसे किलिक करूंगा और इसको भी बेंगा कुछ से फोट में कुछ आप से सब्सक्राइब करें खरेना ह Civरत प्रब्पाइन किलिक कर देना है और यहां पर फिर से अपने फोटो को ग्लिक कर देना है इसी type से सभी image में कर लेना है तो मैं वीडियो को thermal कर दिया हूँ किए बहुंत ही जादा लंबा हो जाएगा वीडियो इसलिए तो आप आराम से डियर आप सभी photo में अपना photo को replace कर लेना है तो यहाँ पर अपना photo तो जो है replace हो चुका है देख सकते हो तो वीडियो के starting में जाके play करके देख सकते हो वीडियो सही से work कर रहा है या नहीं कर रहा है इसके बाद यहाँ पर इसे जो है export करना होगा तो ऊपर में export का option दिखाई दे रहा होगा उसे जो है click कर देना इसके बाद यहाँ पर नीचे मे यह color effect जो है नहीं आया है यानि कि extra color editing करना चाते हो तो a light motion application का यूज करना पड़ेगा तो मैं यहाँ पर अलग से वीडियो बना के रग दिया हूं कि वीडियो को कैसे color grade करें a light motion में तो यहाँ पर color grade कर सकते हो a light motion में वीडियो link description में है उसे देख लो तो कुछ इस टाइप से बहुंती easy था इस टाइप का editing करना तो वीडियो अच्छा लगे तो please like करना हो सकते चैनल को subscribe कर लो क्यूंकि 100 के के नजदिक है तो please subscribe